भारत बंद का असर आज चंडीगढ़ में भी देखने को मिला। चंडीगढ़ के सेक्टर सत्रह और तैंतालीस बस स्टैंड पर यात्री अपने अपने गंतव्य की तरफ जाने के लिए भटकते रहे। बस स्टैंड पर मौजूद लोगों का कहना है कि यातायात बंद होने की वजह से काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। खासकर बच्चों और बुजुर्गों को काफी परेशानी हो रही है। वहीं चंडीगढ़ की मार्केट में भारत बंद के कारण बाकी दिनों की तरह चहल पहल नजर नहीं आई। बता दें कि संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर किसानों ने तीन कृषि कानूनों के विरोध में आज भारत बंद का ऐलान किया है, जिसके चलते किसानों ने सड़कों को जाम कर दिया है। इसी वजह से बस और रेल सेवा शाम छह बजे तक बंद कर दी गई है। जब बस स्टैंड पर यात्रियों ने बस ड्राइवरों से यातायात सुचारू होने के बारे में पूछा तो उनका कहना है कि छह बजे के बाद ही।
क्या नाम है आपका?
दिल बहादुर।
दिल बहादुर जी, कहाँ जाना है आपको?
हाँ जी, हमने हरिद्वार।
कब से बैठे हैं?
ये सवेरे हम साढ़े छः बजे आ गए थे यहाँ।
तो अब कोई बस नहीं जा रही, कितने परेशान हो रहे हैं?
ना अभी कोई परेशान तो है जी, अब सवेरे से बैठे और खाना पीना बैठना मैंने मुश्किल है जी।
तो क्या कह रहे हैं यहाँ पे आप?
यह कहते छः बजे के बाद चलेगा।
तो औरत भी आपके साथ।
हाँ जी।
क्या नाम है आपका?
रवि कुमार नाम है।
र, रवि कुमार जी, कहाँ जाना आपको?
हिसार जाना है मुझे।
कितनी परेशानी हो रही है?
बहुत परेशानी हो रही है, सुबह से बैठे हैं यहाँ पे, कोई बस नहीं चल रही है, कोई व्हीकल नहीं है, चारों तरफ से सब चक्का जाम है। पासपोर्ट के लिए आया था मैं यहाँ पे <clears throat> और आज मुझको हिसार पहुँचना है, मेरी वेरिफिकेशन है, इसकी वजह से मैं यहाँ पे रुका हुआ हूँ।
क्या नाम है आपका?
सुमन है जी मेरा नाम।
कहाँ जाना आपने?
मुजफ्फरनगर जाना है, सुबह से बैठे हुए हैं, बच्चों का साथ है। बच्चे कह रहे हैं कब को आएगी ट्रेन, कब को आएगी गाड़ी, तो बच्चे परेशान हो रहे और इतनी दूर जाना था और बच्चों के साथ परेशान हो रहे, सुबह से बैठे हुए छः बजे से।
तो कोई बस नहीं जा रही।
कोई भी बस नहीं जा रही, वो वेट कर रहे हैं, कह रहे छः बजे खुलेगा, छः बजे जाएंगे, जब से यहीं बैठे हुए हैं।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, E D C, I D C free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।